अयोध्या जाने के इच्छुक लोगों के पास जल्द ही पवित्र शहर के लिए हवाई यात्रा का विकल्प होगा। राष्ट्रीय राजधानी से अयोध्या के लिए यात्री हवाई सेवा हफ्ते के सातों दिन 30 दिसंबर से शुरू होगी। एक हफ्ते बाद कॉमर्शियल हवाई सेवाओं का संचालन भी शुरू हो जाएगा।
इसका थर्टी दिसंबर को उड़ानें शुरू होगी और दिल्ली से अयोध्या और अयोध्या से दिल्ली की फ़्लाइट का इनॉग्रल फ्लाइट्स का डेट और शेड्यूल आ चुका है और छः तारीख से छः जनवरी से हमारा कमर्शियल फ़्लाइट स्टार्ट होगी दिल्ली के लिए। और उसके बाद ऑनवर्ड्स इलेवन जनवरी से वो फाइनलाइज हो रहा है, अहमदाबाद के लिए फ़्लाइट होगी, वो वीक में तीन दिन के लिए होगी।
प्रशासन के मुताबिक श्री राम इंटरनेशनल एयरपोर्ट के रनवे और टर्मिनल बिल्डिंग का निर्माण पूरा हो चुका है। टर्मिनल भवन राम मंदिर की तर्ज पर बनाया जा रहा है और इसकी दीवारों पर रामायण के चित्रण होंगे।
जो हमारा एयरपोर्ट भी है उसमें राम जन्मभूमि है अयोध्या और इसके कारण संदर्भ में हम लोगों ने जो फसाड है उसको यहाँ के अनुसार बनाया हम लोगों ने और वहाँ पे चित्रण भी किया जाएगा। भगवान श्री राम से जुड़े हुए कथानक भी चित्रित किए जाएँगे वहाँ। तो ये एक फसाड इस तरीके का निर्माण किया जा रहा है कि वो अयोध्या का एक दर्शन हो, दृष्टि और लोग ऐसा देखें और उनको एक बेहतर एहसास हो।
अधिकारियों का कहना है कि अयोध्या में मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा इस महीने के आखिर तक बनकर तैयार हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के एयरपोर्ट का उद्घाटन करने की संभावना है। इंडिगो हवाई अड्डे से संचालित होने वाली पहली विमानन कंपनी बनने जा रही है और अयोध्या एयरलाइन का छियासीवां घरेलू डेस्टिनेशन होगा।